हालो फ्रेंज वेलकम टू लेनिंग अफ्रंट इन्वेस्टिंग दोस्तों आज हम आपके सामने फंडामेंटली फाइव स्टॉक्स लेके आए हैं और इन सभी स्टॉक्स के Q2 के number declared हो चुके हैं और number काफी अच्छे हैं और दोस्तों अगर आप कोई स्टॉक खरीदने की planning कर रहे हैं तो wait for their Q2 numbers क्योंकि जिस stock के number declare होने वाले होते हैं वहाँ पे short term में काफी volatility देखने को मिल सकती है क्योंकि उस दुरान traders, buyers, sellers बहुत ज़्यादा active रहते हैं और news पे भी stock काफी जल्दी react करता है तो friends, let the dust settle and then buy a stock और इन सभी stocks के results आ चुके हैं तो यहाँ पे आप buying on dips की strategy अपना के buying कर सकते हैं तो दोस्तों कोई buying या selling call नहीं है अगर आपकी stock को खरीदना है बेचना चाहते हैं तो अपने financial advisor की सलाह ज़रूर लें तो friends, बढ़ते हैं अपने first stock की और first stock का market capital आप देख सकते हैं इट stands at 81,896 crore rupees और current price इसका देखिए 4,670 का है और all time high देखिए 7,595 रुपीज का है तो आप देख सकते हो all time high से ये almost 40% के discount पे मिल रहा है और इतना ही नहीं दोस्तों ये आपको 200 DMA से भी नीचे इस समय मिल रहा है आप देख सकते हैं 200 DMA इसका कितना है 4,863 और अभी current price इसका है 4,670 के आसपास ये अभी चल रहा है तो दोस्तों 200 DMA से भी ये discounted price में मिल रहा है और ROCE देखिए 35.7 का है और ROE है 28.5 का promoter holding काफी decent है 74% और अगर हम इसकी sales को देखें, profit को देखें तो sales इसकी year on year बढ़ती ही जा रही है और दोस्तों अगर आप एक long term investor है तो आपको long term की picture ही देखनी है 5 years, 10 years एक दो quarter से आपको फर्क नहीं पड़ना चाहिए तो उसी basis पे हमने ये stock pick किये है आप sales देखिए, operating profit देखिए, इसके बढ़ते ही जा रहे है year on year और अगर net profit की बात करें तो वहाँ पे भी same trend है it is also increasing on why on why basis तो दोस्तों sales growth देख लेते हैं history देख लेते हैं last 10 years की तो sales growth last 10 years में 17% है last 5 years में 19%, last 3 years में 18% और currently it stands at 30% compounded profit growth last 10 years में 19%, 5 years also same 19% and 3 years 15% and now 21% और अगर बात करें हम stock price CAGR की तो ये 5 years में इसने 42% के CAGR से अपने shareholders को returns बना के दिये हैं जो काफी positive है और अगर हम last 3 years की बात करें तो वहाँ पे भी काफी अच्छा response है 43% पे और अभी ये काफी discounted price पे हमको मिल रहा है जैसा कि हम देख चुके हैं return on equity last 10 years में 34%, last 5 years में 31%, last 3 years में 29% और last year में भी 29% shareholding pattern जैसा कि आप देख सकते हैं promoters के पास 74.03% का stake है FIIs के पास 8.42% का stake है और DIAIs के पास भी almost 8.14% का stake है और public के पास देखिए दोस्तों almost 9% यनकी 10% से भी कम का stake है तो थोड़े से stake ही public के पास है और इसका majority of shares strong hands में ही है that is promoters plus FIIs plus DIAIs तो shareholding pattern भी बहुत strong है fundamentals भी बहुत strong है उपर से आपको discounted price पे ये मिल रहा है और दोस्तों आपको क्या चाहिए और stock का नाम है LTI Larson and Tubro Info Tech और दोस्तों आप जानते ही होंगे कि LTI Larson Tubro Info Tech और Mind Tree का merger होने वाला है और इसकी value unlocking भी होगी बहुत strong entity बनेगी software sector में और दोस्तों अगर हम services की बात करें तो almost सभी services ये provide करती है blockchain, artificial intelligence, machine learning and all सब कुछ तो दोस्तों now let's move to our next stock हमारा next stock जो है उसकी market capital आप देख सकते है 6,24,463 करोर की market capital है current price इसका है 1,484 और all time high है इसका 1,954 और दोस्तों आप इसका 200 DM में भी check करें 1,543 का है और current price अभी ये 1,480 रूपीज के आसपास हमको मिल रहा है ROCE 37.1 का है और ROE almost 30 का है तो दोस्तों अगर हम sales की बात करें तो March 2018 में इसकी sales थी 70,522 और अभी ये stand करती है 1,35,151 और operating profit 18,000 से बढ़के हो गए है 32,995 रूपीज और वही net profit की बात करें तो 16,029 से बढ़के हो गए है 22,905 रूपीज और दोस्तों अगर हम table form में last 10 years का data देखें तो compounded sales growth last 10 years में 14%, last 5 years में 12%, last 3 years में 14% और अगर compound profit growth चेक करें तो last 10 years में 10%, 5 years में 9%, 3 years में 13% और currently standard 10% return on equity last 10 years में 25%, last 5 years में 26%, last 3 years में 27% और अभी 29% stock price CAGR देख लेते हैं last 10 years में 17%, last 5 years में 26%, last 3 years में 25% तो दोस्तों हम यहां पर आगे चलके कुछ और discussion करेंगे इस point से related तो आप बने रही है और share holding pattern इसका देखिए दोस्तों promoter के पास सिर्फ 13% का stake है और लेकिन घबराने की जूर्थ नहीं है क्योंकि यह सारी कसर institutional investors ने पूरी कर रखी है आप देखें institutional investors का share देखिए FIA के पास 31.72% का stake है DIA के पास 18.87 यान कि almost 19% का stake है और public के पास almost 35% का stake है तो दोस्तों अगर हम business model की बात करें तो IT sector की company है और it is India's second largest IT company in India behind TCS तो दोस्तों company का नाम है Infosys अगर आप एक large cap IT company ढून रहे हैं with strong fundamentals जो काफी stable return provide करें ज्यादा volatility आपको ना face करनी पड़े तो I think this is the company you should go for Infosys Limited तो दोस्तों LTI mid cap है इसमें थोड़ा सा up and down ज्यादा देखने को मिल सकता है और Infosys ये थोड़ा से large cap है इसमें थोड़ी आपको stability जरूर मिलेगी तो जो low risk taking investors है उनके लिए Infosys है और जो risk tolerate कर सकते हैं उनके लिए LTI है लेकिन दोनों company fundamentally super strong है अचा next company देख लेते हैं market capital देखिए इसका ये उन दोनों से भी छोटी company है 17,845 करोर के आसपास का market capital है current price देखिए 650 के आसपास ही अभी घूम रहा है और all time high है इसका almost 800 और इसका 200 DMA है 538 रुपीज तो वहां से अभी थोड़ा उपर है ये और ROCE 24.1 का है और ROE 21.5 का है तो अगर sales देखें इसकी भी काफी अच्छा pattern नजर आ रहा है देखिए दोस्तों कितनी अच्छी growth है 641 करोर से बढ़ते बढ़ते हो गई है 2705 करोर थोड़ा सा covid की वज़े से यहां पे dent है otherwise fundamentals में कोई कमी नहीं है operating profit 92 करोर से बढ़ते बढ़ते हो गए है 507 करोर दोस्तों एक point note कीजिए इसकी sale dip हुई है यहां पे लेकिन operating profit में उतना dip देखने को नहीं मिल रहा है और अगर हम net profit देखें तो यहां पे देखिए almost flat ही है 148, 147, 276 और operating profit में तो कोई covid का effect नजर आ ही नहीं रहा है तो दोस्तों यानि की कहने का मतलब यह है profits में dip नहीं हुए है sales भले ही थोड़ी सी dent हो गई हो due to covid लेकिन comeback भी sales का comeback भी इसका बहुत solid है देखिए next year इसने 2432 यानि की pre-covid level से भी काफी उपर चला गया है और अब ही तो खेर 2705 काफी लंबी चलांग इसने लगाई है तो दोस्तों मैं companies को year on year basis पे ही track करता हूँ अगर कोई अच्छी company है और उसकी एक दो quarter के result खराब आए तो मुझे बिलकुल फर्क नहीं परता तो friends moving on इसकी sales growth देख ले थे हैं last three years में 56% और compounded profit growth last three years में 50% तो काफी solid है और अगर मैं return on equity की बात करूँ तो last three years में 17% और last year में 21% और stock price CAGR देख लेते हैं दोस्तों इसका last three years में 88% के कैगर से इसने return बना के दिये हैं अपने shareholders को अभी one year में 91% का return इसने बनाया है तो return में भी खूब पैसा बना के दे रही है अपने investors को और shareholding pattern 40% stake है promoters का और FIIs के पास है 16% का stake, DIs के पास है 10.74% का stake public की बात करें तो 31.69% का stake public के पास है okay company का नाम देख लेते हैं it is KPIT और आप जानते हैं ये company electric vehicle के लिए काम करती है तो I think future काफी bright है इस company का क्योंकि आने वाले समय future किसका है electric vehicle का ही है ये internal combustion vehicle तो I think जादा time अप चलने वाले नहीं है future belongs to electric only तो business model देखिए बहुत सारे continents में इसका business फैला हुआ है Europe में, USA में, Japan में, China में और यहाँ पे इसका business model समझाया गया है आप इसको go through कर सकते हैं company has been earning about 41% of its revenue from USA, 41% revenue इसका USA से आता है, Europe से 39% and rest of the world 20% तो almost उन पहली दो companies जो discuss की थी उनसे काफी चोटी है लेकिन fundamentals में इसके भी कोई कमी नहीं है दोस्तो, don't underestimate it तो long term के लिए मुझे लगता है ये company भी बहुत multi-bagger returns बना के देने में सक्षम है क्योंकि इसका business model काफी futuristic है और नाम its KPIT Technologies तो now let's check our next stock, इसका market capital देखिये दोस्तो, 273,879 करोर रूपीज और current price 4,228 के आसपास ही अभी trade कर रहा है all time high की बात करों तो 5,180 रूपीज का इसने all time high बनाया है ROCE stands at 15.8% and ROE stands at 11.5% promoter holding is 75% और इसका 200 DMA की बात करों तो 4,097 रूपीज का 200 DMA है और दोस्तों, sales देख लेते हैं March 2017 से लेके अब तक इसकी sales बहुत consistently grow की है अब देख सकते हैं 11,898 करों से बढ़ते बढ़ते हो गई है 38,681 करों और अगर हम operating profit की बात करें तो 969 करों से बढ़ते बढ़ते पहुँच चुके हैं 3,506 करों पे और net profit 479 करों से बढ़ते बढ़ते यह देखें पहुँच चुके हैं 2308 करोर पे यहां पे थोड़ा सा COVID की वज़े से flat performance है यहां थोड़ा सा dip है और net profit की बात करें तो यहां भी COVID की वज़े से dip है बट हम long term के investors हैं हमको सिर्फ 10 साल के लिए ही सोचना है बीच में अगर एक दो साल के लिए अगर stock perform नहीं करता तो it doesn't matter और वैसे भी यह तो सब को पता है this is because of COVID तो यहां पे mostly companies के sales और profit आपको affected नजर आएंगे ही आएंगे तो all in all long term के लिए fundamentals up to date हैं बिल्कुल strong हैं बिल्कुल solid हैं so इसकी table form में sales growth देख लेते हैं past 10 years की so I think this is also pretty impressive last 10 years में 30% है sales growth last 5 years में 21% last 3 years में 16% and currently it stands at 39% compounded profit growth last 10 years में 38% last 5 years में 26% last 3 years में 19% and currently it stands at 68% return on equity last 10 years में 14% last 5 years में 13% last 3 years में 12% and now 12% stock price CAGR देखे दोस्तों last 5 years में 29% 3 years में भी same लेकिन अभी हमको अच्छे खासे discount पे मिल रहा है तो long term investors यहां से buying opportunities तलाश कर सकते हैं with help of their financial advisors शेर होलिंग pattern देखे कितना strong है इसका 75% का stake तो promoters के पास ही है बाकी बचा 8.5% FIIs के पास है 6.9% यह अल्मोस्ट 7% ही हो गया यह किसके पास है DIAIs के पास है और 9.5% हम retail investors यानि की public के पास है तो दोस्तों almost सभी shares इसके strong hands में ही है और public के पास almost 9.5% का stake ही है only 9.5% तो काफी strong इसका shareholding pattern नजर आ रहा है stock का नाम है Avenue Supermarts यानि की D-Mart के नाम से भी इसको जाना जाता है तो दोस्तों यह एक ही roof के नीचे almost सब essential products की services provide कर देती है सब ही products हमको चाहे वो food हो, garments हो, toys, games, stationary footwear, beauty and various home utility products और ठीक है यहां पे भी explain किया गया है garment products, toys, games, home appliances, stationary, moreover they are engaged in offering footwear products, kitchen wear products, beauty products, toiletries तो ठीक है यानि की आप जानते ही होंगे D-Mart वहां पे almost जरूरत का हर समान मिल जाता है और D-Mart की listing Avenue Supermarts के नाम से हो रखी है जैसे कि आप सब को पता ही है तो मुझे all in all ये काफी strong stock लगता है क्योंकि दोस्तों ये जो essential है इनकी demand में कभी कमी आने वाली नहीं है उल्टा ये year on year, month on month बढ़ती ही जाएंगी क्यों इनको recession भी effect नहीं कर सकता, कुछ भी effect नहीं कर सकता तो इसलिए मेरा मानना ये है कि ये चलता ही जाएगा और इसका future काफी मुझे यहां से bright नजर आ रहा है तो अब अगले stock को देख लेते हैं दोस्तों, market capital इसकी है 39,859 करोर current price अब देख सकते हैं 2,663 है और all time high 2,862 है और अगर ROCE की बात करें तो 22.5 है और ROE 17.3 है promoter holding 68% की है और अगर हम बात करें इसकी sales की तो 6,770 करोर से बढ़ते बढ़ते पहुंच चुकी है 13,411 करोर पर, operating profit चेक कर लेते हैं 729 करोर से बढ़के हो गए है 1,574 करोर और net profit देख लेते हैं 359 करोर से बढ़ते बढ़ते पहुंच गए हैं कहां पे 1,134 करोर पर, तो almost काफी steady growth है और यहां पे COVID की वज़े से भी कोई effect नहीं है profit में तो नहीं है, okay इसकी sales थोड़ी सी dent हुई है but almost flattish ही consider करेंगे हम तो कुल में लाके long term की picture बहुत strong है इस stock में भी और इसी basis में हमने 5 stocks आपके लिए choose की हैं क्योंकि इनके fundamentals मुझे rock solid लगते हैं और अगर हम last 5 years की बात करें तो sales growth इसके 17% है, last 3 years में 15% है और compounded profit growth देख लेते हैं last 5 years में 31%, last 3 years में 21% अगर return on equity देखें तो last 5 years में 19%, 3 years में 20% और last year में 17% वही stock price CAG, last 3 years में 55% की कैगर से इसने अपने shareholders को return बना के दिये हैं तो दोस्तों 55% annually, compounded annually, बहुत solid multi-bagger returns होते हैं this can create miracle और 1 year में 18% तो अभी यह थोड़ा सा शान्त है, यहाँ पे आप buying on dip की strategy अपना सकते हैं shareholding pattern भी check करना उतना ही जरूरी तो 68% का stake promoters के पास है, 5.71% का stake FIIs के पास है and domestic institutional investors hold 9% of stake public के पास देख लेते हैं 17.26% का stake है तो all in all majority of stocks इसके strong hands में ही है तो shareholding pattern भी बहुत मजबूत नजर आ रहा है name of the stock is polycab India limited और अगर हम business model की बात करें तो polycab is India's leading manufacturer of cables wires allied products such as UPVC conduits and lugs with glands we have a range of cables wires for practical every application moreover recently polycab has also announced a wide range of customer electrical products तो दोस्तों company अब FMEG यानि की fast moving electrical goods में भी entry कर चुकी है और वो बनाती है fans, switches, switch gears, LED lights, luminaries, solar inverters and pumps तो दोस्तों बहुत strong business है company का और अगर manufacturing facilities की बात करें तो it has 25 manufacturing facilities तो दोस्तों manufacturing facilities भी बहुत जादा है 25 at 7 locations 4 of 25 facilities manufacture FM EG products तो out of 25, 4 of these manufacturing FM EG products तो दोस्तों आप इसकी information अपने screen पर सकते हैं तो friends, video को like करना, share करना और चैनल को subscribe कीजिए और आपकी screen पर दो important videos flash हो रही हैं उन दोनों को end तक जरूर देखिए तो friends, इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक लिए goodbye, take care and thank you for watching this video